नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने परिवार SWADHYAYSHRI में। आशा करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। तो जैसे कि आप लोग जानते हो कि हमारा जो टॉपिक चला हुआ है संधि, और संधि को हम बहुत अच्छे से पढ़ रहे हैं। अब तक हमने दीर्घ स्वर संधि को शुरू कर लिया है और दीर्घ स्वर संधि की हमने पहली क्लास ले ली है। अब किसी बच्चे को कोई दिक्कत है तो वो मुझे बोल सकता है कि सर हमें ये प्रॉब्लम है कि आप लोग ज़्यादा पढ़ा रहे हो। आप बोलोगे तो मैं कम पढ़ा दूँ, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आपको अच्छे से पढ़ाया जाए, कोई भी नियम आपके लिए ना छूटे, क्योंकि एक क्वेश्चन कई लाख बच्चों को काट देता है, एक क्वेश्चन में कई लाख बच्चे तक कट जाते हैं। तो इसलिए ज़रूरी है कि अच्छे से पढ़े और जितना ज़रूरी है कम से कम उतना तो पढ़े। संधि बहुत ज़रूरी है, UP POLICE CONSTABLE, लेखपाल, कोई भी पेपर हो। अब ये तो है नहीं कि उसने कसम खा ली कि मैं तो बाहर से पूछूंगा कहीं से, तो फिर कोई भी कुछ ही पढ़ा ले वो अब जिद पे आ जाएगा, वो अपनी जिद पे आ जाएगा। लेकिन अगर ऐसी भी ऐसी कोई बात है, एक मिनट होल्ड करना, सॉरी दोस्तों, <clears throat> मुझे लगा कि लाइट चली गई है इसलिए मुझे थोड़ा सा कंफर्म करना पड़ा। तो अब लोग आप देखिए कि ज़रूरी है कि आप लोगों के लिए अच्छे से पढ़ना, तो हम अच्छे से पढ़ते हैं, मेहनत करते हैं, बस आप लोगों की सपोर्ट की आवश्यकता है, मेहनत हम कर लेंगे। आप लोग बस नोट्स बनाइए, आपको समझ में आ जाएगा सब कुछ। बस आप लोग अच्छे से नोट्स बनाइए जो आपके लिए बहुत आवश्यक है। मेहनत तो हम लोग यहाँ पे कर ही रहे हैं, जितना हम लिखते हैं आप लोग हमारे साथ साथ लिख सकते हो। और जो बच्चा ये सोचता है कि नहीं बिना लिखे काम चल जाएगा तो गलत सोचता है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो हमें मैसेज कीजिए, हमें बताइए, हम आप लोगों को पीडीएफ प्रोवाइड करा देंगे। आइए शुरू करते हैं। संधि हमारा टॉपिक चला हुआ है और हमने जो पढ़ा है अब तक दीर्घ स्वर संधि को हमने शुरू कर दिया था। हमारे जो एग्जाम्पल चले हुए थे, हमने आ, देखा था आपका ए प्लस और आ। हम जो देख रहे थे वो देख रहे थे ए प्लस आ क्या बनेगा, आ बनेगा। ये नियम हमारा चला हुआ था, इसके लिए मैंने आपको कुछ एग्जाम्पल बताए थे, इसलिए मैं आपको एक एग्जाम्पल और बता देता हूँ। रत्न प्लस आकार हम देखते हैं, एक एग्जाम्पल और बताता हूँ, दो एग्जाम्पल मैंने आपको बता दिए थे। रत्न प्लस आकार, रत्न प्लस आकार क्या हुआ, यहाँ से जब हलंत नहीं है तो इसका मतलब यहाँ पे ए छिपा है और यहाँ पे आ पहले से दिखाई दे रहा है, तो ए प्लस आ नियम क्या कहता है, आ अपने दीर्घ रूप में आ जाएगा। अगर हस्व मिला और हस्व के साथ दीर्घ मिला तो अपने दीर्घ रूप में आ जाएगा। क्या हुआ, आ। इन दोनों के स्थान पर क्या लिखेंगे हम, आ को अच्छे से लिख देंगे। तो क्या हुआ, ये हुआ हमारा रत्न प्लस आकार, ए प्लस ए आ बना। तो हम लिखेंगे इसको रत्न, तो हम ऐसा कैसे लिख देंगे, ए के साथ स्थान पर हम आ और आ के स्थान पर भी ये वाला आ, तो आ का डंडा और कार, क्या हुआ, ये हो गया आपका रत्नाकार। क्या हुआ, रत्नाकार आपका हो गया।
जो उस दिन मैंने आपको पढ़ाया था, जो कल मैंने आपको पढ़ाया था वो ये था। देखिए अच्छे से कि जो कल आपको पढ़ाया गया था वो ये था। लास्ट टाइम जो हमारा चला हुआ था, ठीक है ना, लास्ट टाइम हमने देखा था ए प्लस ए, और ये तो थोड़ा पीछे है, अभी हम लोग देख लेते हैं। लास्ट टाइम यहाँ पे थे हम, ये था ना कि नियम पर चल रहा था ए प्लस ए आ, और मैंने अब पढ़ाया था पुस्तक प्लस आलय पुस्तकालय। अभी हमने रत्नाकार को पढ़ाया, किसको, रत्नाकार को हमने अच्छे से देख लिया है। अब नेक्स्ट पेज हम यहीं पे ले लेते हैं ताकि आपकी अच्छे से समझ में आ सके। ठीक है, तो ये आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, आपको अच्छे से दिखाई दे रहा है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो अब हम देखते हैं अगला जो हमारा जो नियम है उसको हम देख लेते हैं। आ प्लस ए को हम देख लेते हैं, किसको हम देखेंगे, आ प्लस ए क्या बनेगा, आ बन जाएगा। क्या बन जाएगा, आ। क्या बन जाएगा, आ। दीर्घ और ह्रस्व मिला, दीर्घ और ह्रस्व मिला तो क्या बना, दीर्घ और ह्रस्व जैसे ही मिला तो क्या बना आपका, तो बना दीर्घ, अपने दीर्घ रूप में आ जाएगा। तो एग्जाम्पल आपका जो होगा, नंबर एक एग्जाम्पल देखते हैं, विद्या प्लस अर्थी। क्या देखेंगे, विद्या प्लस अर्थी, विद्या प्लस अर्थी। नियम क्या कहता है, अगर आ और ए का मेल होगा, क्या होगा, आ और ए का मेल, यहां से आ आ जाएगा और यहां से ए आ जाएगा, तो क्या बनेगा, आ बन जाएगा। इन दोनों के स्थान पर क्या लिखेंगे, इस वाले आ को, तो हम लिखेंगे विद्या, आ का डंडा ये वाला आ जाएगा, ये वाला यहाँ से हट गया है, याद रखना जो यहाँ पे ये वाला लगा हुआ है, ये वाला यहाँ से हटा है, ये वाला हट गया है, इसके स्थान पर मैंने ये लिखा है और इसके स्थान पर भी मैंने ये ही लिखा है, तो खाली आ और थी, तो क्या बना, विद्यार्थी बन जाता है। क्या बन जाता है, विद्यार्थी बन जाता है। अगर मैं वापस विद्यार्थी को तोड़ के आपको दिखाऊं, देखिए कुछ दिक-, बच्चों को दिक्कत होगी कि सर आप इधर से पढ़ा रहे हो, इधर से पढ़ाने में क्या दिक्कत है, क्योंकि नियम को समझाने के लिए मुझे ऐसे ही पढ़ाना होगा, वैसे आप समझ जाओगे, क्योंकि इधर से टूटा हुआ है आराम से बन जाएगा, और उधर से तोड़ना फिर आराम से दिखता है कि कैसे टूटा हुआ है। देखिए विद्या, इसे हम तोड़ेंगे, हमने नियम देखा कि हमारा नियम कहता है कि बीच में दीर्घ आ जाएगा, तो यहाँ पे क्या आया हुआ है, दीर्घ आया हुआ है। हमने, मैंने बताया था कि दोनों तरफ का कोई मतलब होना चाहिए, तो हमने इसको तोड़ा विद्या प्लस अर्थी में, बिल्कुल सही, हमारा सही बन रहा है, नियम भी लग रहा है। आ प्लस ए मिलकर क्या बना, दीर्घ रूप में आ गया, अपने आ में आ गया, तो क्या बन जाएगा, विद्यार्थी बन जाएगा। बन गया ना विद्यार्थी। तो ऐसे ही ये सारे के सारे बने हुए हैं, बस आपको इस तरफ से इसलिए पढ़ाया जाता है ताकि नियम को क्लियर कराया जा सके, ठीक है ना। तो क्वेश्चन नंबर दो देख लेते हैं हम, उदाहरण नंबर दो देख लेते हैं। उदाहरण नंबर दो कहता है आपका <coughs> <coughs> माया प्लस दीन, माया प्लस अधीन, क्या बना? माया प्लस अधीन। देखिए माया यहाँ पे पहले से आ दिखाई दे रहा है, हमें कोई दिक्कत नहीं है, बड़ा आसान हो जाता है। जब ए होता है तभी दिक्कत होती है, आ, सामने ए दिखाई दे रहा है। नियम कहता है, नियम कहता है ए आ और ए मिलेगा तो दीर्घ में आ जाएगा, अपने दीर्घ रूप में आ जाएगा, आ में आ जाएगा। तो क्या हुआ? माया हमने यहाँ तक लिखेंगे। कारण इसके पीछे लिखने का मैंने बताया था, लास्ट में जो हमने लिया है उसको और पहले को जो हमने इससे लिया है दोनों को छोड़ देते हैं। इन दोनों को हमने छोड़ दिया, इनके स्थान पर हम इसको लिखेंगे। तो इस आ के और इस ए के स्थान पर अकेला आ जाएगा आ, तो या के बाद सिर्फ आ का डंडा ये वाला, इसको भूल जाइए ये वाला, और बचा धीन, तो क्या हुआ? माया धीन। क्या हुआ? माया धीन। एग्जाम्पल नंबर तीन देखते हैं हम। एग्जाम्पल होगा आपका कदा प्लस अपि। क्या होगा? कदा प्लस अपि। एग्जाम्पल आपका होगा कदा प्लस अपि। क्या होगा? कदा प्लस अपि। अब देखिए कदा प्लस अपि में यहां से तो ये आ और यहां से ए, क्या हो जाएगा? ये दोनों मिलेंगे तो बन जाएगा दीर्घ स्वर संधि के अनुसार आ। इसे और इस दोनों को हटा देंगे, इनके स्थान पर अकेला ये आएगा, तो यहाँ पे लिखेंगे कद। ये आ पहले से है, इसको मत सोचिए, मैंने इन दोनों को हटा दिया, इनके स्थान पर मैंने ये अकेला लिया, तो आ और पी, तो क्या हुआ? कदापि। क्या बना? कदापि। क्या बन गया? कदापि बन जाता है। विद्या प्लस अनुराग। अगर एक एग्जाम्पल की ओर बात करता हूं तो ये आपने लिख लिया होगा, नोट कर लिया होगा, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। मैं रब कर देता हूं इसको यहां से, ठीक है। तो इस पेज पे इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे। नंबर दो क्या कहता है? विद्या प्लस अनुराग। अब देखिए विद्या प्लस अनुराग क्या हुआ? विद्या प्लस अनुराग, यहां से ए जो दिखाई दे रहा है और यहां से ए, तो क्या बनेगा? अपने दीर्घ रूप में आ जाएंगे, दोनों कंठे से बोले जाते हैं, तो आ प्लस ए क्या बना? आ बन जाएगा। तो विद्या को हम ऐसे ही लिखेंगे विद्या, बस यहां तक। उसके बाद इसको और इसको दोनों को हटा देंगे और उनके स्थान पर अकेले को इसे लिखेंगे, इसकी मात्रा आएगी आ। अब इसके स्थान पर भी यही है तो कोई जरूरत नहीं लिखने की। नुराग, क्या बचा? नुराग। तो दोनों बन के क्या बन गए? विद्यानुराग, विद्या अनुराग, विद्यानुराग बन गए। क्या बन गए? विद्यानुराग बन गए, ठीक है।
ठीक है, तो अब देखिए अगला एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल आपके मैंने बताया था कि मैं एक उसमें आपको तीन से चार एग्जाम्पल बताऊंगा, जिससे आपका जल्दी भी थोड़ा टाइम भी कम लगेगा और अच्छे से आपकी समझ में भी आ जाएगा। और किसको कुछ भी कोई दिक्कत होगी तो वो हमें कमेंट कर सकता है, हम उसका आंसर दे देंगे। ठीक है, किसी भी क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को चाहिए तो। अब एक बात ध्यान रखिए कि आप लोगों को लाइव कमेंट का ऑप्शन मिला हुआ है, जो आपसे पूछा जाए आपको आंसर देना होगा। अगर किसी बच्चे को आता है और मैं बना रहा हूं तो मेरे साथ साथ बना के आंसर दीजिए। लाइव कमेंट का आपके पास ऑप्शन है। सुबह नौ बजे ये क्लास होती है, नौ ए एम पर। क्या नौ ए एम पर ये क्लास आपकी हो जाती है, नौ ए एम पर। और मैडम की क्लास होती है बायो, बायो की नौ पी नौ ए एम, आठ ए एम पर। क्या होगी? आठ ए एम पर। ये होती है बायो की क्लास और ये होती है Hindi की क्लास। किसकी? Hindi की क्लास। दोनों आठ ए एम और नौ ए एम पर होती है। ये टॉपिक वाइज क्लास होती है, ठीक है ना। अब आप लोग देखिए, अब हम नियम देखते हैं ए आ प्लस और आ का नियम। क्या देखते हैं? आ प्लस आ का नियम। क्या देखते हैं? आ प्लस आ मिलकर क्या बनेगा? बनेगा आपका आ। मैंने कहा था कि कंठ और कंठ जब भी मिलेंगे वो अपने दीर्घ रूप में चले जाएंगे। क्या? जब भी कंठ और कंठ से कोई मिलन होगा तो वो अपने दीर्घ रूप में चले जाएंगे, ठीक है ना। कैसे? दीर्घ रूप में चले जाएंगे। तो एग्जाम्पल देखिए, एग्जाम्पल हो गया आपका आ प्लस ओ आ का विद्या प्लस आल्य। एग्जाम्पल होगा विद्या प्लस आल्य। यहां से क्या बना? यहां से बना आ और यहां से भी आया आ, तो आ और आ के मेल से क्या बनेगा? ठीक है, आ। ये अगर यहाँ पे आ ना होता तो ए होता, ए होता, लेकिन ए नहीं हो सकता। अगर हम इसका विद्यालय ये बनेगा, मैं आपको दिखा देता हूँ विद्यालय। अब एक बात बताइए, अगर मैं इसका संधि विच्छेद करना चाहता हूँ, चलिए करिए संधि विच्छेद। मैं लिख देता हूँ विद्या। क्या विद्या शब्द का कोई मतलब होता है? नहीं होता। अब मैंने देखा, मैंने खाली ए छोड़ दिया, आ नहीं लगाया, विद्या बना। क्या विद्या कोई मतलब होता? नहीं। मैंने यहाँ पे ए ना लगा के मैंने यहाँ पे उ लगा दिया। क्या विद्यु शब्द का कोई मतलब होता है? नहीं होता। मैंने ई लगा दिया। विद्धि, विद्धि शब्द का कोई मतलब होता है? नहीं होता। लेकिन जैसे ही मैंने संधि विच्छेद करने के लिए विद्या लगाया तो विद्या बचा पीछे क्या? आल्य। तो आल्य भी या आल्य। अब आल्य को मैं अल्य लिख देता हूँ, क्या अल्य का कोई मतलब होता है? नहीं होता, यहाँ पे भी कोई नहीं, लेकिन विद्या का मतलब होता है, आल्य का मतलब होता है। और हमारा नियम भी लगता है आ और आ मिला तो बना क्या? आ, तो क्या बना? विद्यालय। इसके स्थान पर दोनों काट के आ जाएगा अकेला, तो क्या बनेगा? विद्यालय बन जाएगा। अब तो समझ में आया होगा ना, अब तो कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे तोड़ते हैं। मैंने आपको शुरुआत में ही ब... मैं कभी भी कोई पॉइंट ऐसा नहीं है जो अपने पास रख लेता हूँ कि नहीं यार ये मेरे पास ही रहना चाहिए, मैं नहीं बताऊंगा। मैं हमेशा आपको सब कुछ बताता हूँ, कोशिश करता हूँ कि एक ऐस इस तरह से पढ़ाया जा सके, इस तरह से आपको समझाया जा सके कि कोई भी चीज़ आप लोगों की ना छूट जाए, ठीक है, कि कोई भी चीज़ आप लोगों की ना छूट जाए। विद्या प्लस आल्य, आ प्लस आ क्या बन जाएगा? अपना दीर्घ रूप आ जाएगा, कंठे को कंठे से मिला दीर्घ में आ गया, इन दोनों के स्थान पर क्या आ जाएगा? अकेला ये आ जाएगा। तो यहां से होगा विद्य और आ ये वाला आ जाएगा और बचा क्या? आल्य, तो क्या बना? विद्यालय बन जाता है। क्या बन जाता है? विद्यालय बन जाता है। अब देखते हैं हम आत्म प्लस आनंद, क्या होगा? आत्म, आत्मा प्लस आनंद क्या होगा? आत्मा प्लस आनंद क्या बनेगा? आत्मा प्लस आनंद, ठीक है ना। अब देखिए आत्मा प्लस आनंद मैंने लिखा, मैंने इसे आत्मानंद पहले मैं लिख देता हूं। यहां से क्या आएगा? यहां से आएगा आ और यहां से भी आएगा आ, तो क्या बना? आ बन जाता है। क्या बन जाता है? आ बन जाता है। इन दोनों को हटा देंगे, इनके स्थान पर अकेला ये, तो यहां से लेंगे आत्म, ये वाला आ हट गया था और ये भी, तो इन दोनों के स्थान पर क्या आ जाएगा? अकेला ये आएगा, तो आ, ये वाला हट गया तो क्या बचा? नंद, तो क्या हो गया? आत्मानंद। क्या हुआ? आत्मानंद हो जाता है। क्या हो जाता है? आत्मानंद हो जाता है। अब मैं आत्मानंद को तोड़ता हूं, आत्मानंद। अब एक बात बताइए मुझे, आत्मानंद में अगर मैं इसको तोड़ता हूं आत्म प्लस आनंद में, क्या आत्म का कोई मतलब होता है? नहीं होता, आत्मा का मतलब होता है। तो आत्मा प्लस आनंद में टूटेगा ये। और जैसे ही हमने, हम ए में भी तोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ए प्लस आ मिलेगा जब भी आ ही बनेगा। लेकिन सबसे पहली बात याद रखने लायक है कि दोनों का मतलब होना चाहिए, इस वाले का भी और इस वाले का भी अर्थ होना चाहिए। लेकिन आत्म, आत्म का कोई अर्थ नहीं होता, आत्मा का अर्थ होता है और आनंद का भी अर्थ होता है। तो इन दोनों का अर्थ हुआ तो क्या बना? ये बना आत्मानंद। इसलिए मैंने आत्म में ना तोड़ के आत्मा में तोड़ा इसको, क्योंकि आत्म का कोई अर्थ नहीं होता, आत्मा का अर्थ होता है, ठीक है।
तो क्या हुआ, आत्मानंद बन जाता है। आया समझ में? क्योंकि हम किस हिसाब से रखते हैं, हम देखते हैं, कुछ बताते हैं कि बीच में जैसे ही दीर्घ आ जाएगा ऐसे ही उत्तर लगा दो। जैसे ही ये दीर्घ आ गया, आ आ गया, तो क्या ट्रिक है कि ये आपका दीर्घ संधि होगा, लेकिन एग्जामिनर पागल नहीं होता। हाँ, आप लोग ट्रिक को याद कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन आपके नियम भी याद होना चाहिए। आपके अगर नियम याद नहीं है तो उसमें आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी, बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। इसलिए नियम को याद रखना बहुत आवश्यक है, ताकि अगर अलग जाते हो कहीं भी थोड़ी सी भी दिक्कत होती है, क्योंकि एग्जामिनर पागल तो है नहीं, उसे बच्चे काटने हैं, वहाँ से अलग करने हैं, छाटने हैं, तो क्या होगा, वो आपको घुमा के देगा। तो क्या बना, आत्मानंद हमारा बन जाता है। समझ में आया कैसे कि दोनों तरफ का प्लस के इधर भी और प्लस के इधर भी, दोनों तरफ का मतलब होता है, दोनों तरफ का अर्थ होना चाहिए और अर्थ के अनुसार ही हमारे नियम लगते हैं। ठीक है, एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं। एग्जाम्पल है वार्ता प्लस लाप, क्या होगा, वार्तालाप, वार्ता प्लस लाप, क्या हुआ, वार्ता प्लस आलाप, क्या हुआ, वार्ता प्लस आलाप, क्या हुआ, वार्ता प्लस आलाप। अब देखिए वार्ता, यहाँ पे पहले से ही क्या आया हुआ है, आ, क्या आ, और यहाँ पे क्या है, ये भी आ है, तो ए आ और आ मिला तो क्या बना, आ बना। जब हम पह, आ बना हमारा दीर्घ रूप में आ गया तो हम पहले वाले आ को हटा देते हैं और दूसरे भी आ को हटा देते हैं, तो क्या बचेगा, ये आ बच जाएगा। तो अब हम देखते हैं वार्ता, वार्त लिखा, ऊपर रे था लेकिन वो आ के ऊपर था, तो यहाँ पे हमारा आ पहले से सेट हो गया, तो वार्ता और लाप, क्या हुआ, वार्तालाप, क्या बन जाता है, वार्तालाप बन जाता है। दोस्तों एक मिनट के लिए होल्ड करना क्योंकि फ़ोन आया हुआ है, इसलिए सॉरी, बहुत ज़रूरी फ़ोन था इसलिए <laughs> वो करना पड़ा, क्योंकि अगर मैं फ़ोन ना उठाऊंगा तो एडिटर साहब गुस्सा हो जाएंगे और पीडीएफ भी तैयार नहीं करेंगे, तो इसलिए पीडीएफ के लिए कॉल था वो उठाना पड़ा, मजबूरी थी। ठीक है, इसके लिए सॉरी। पढ़ाई पर ध्यान दीजिए, अच्छे से पढ़ाई कीजिए। ठीक है, क्या बना, वार्तालाप बन जाता है। पता दोस्तों दिक्कत ये होती है, इतना बोलना पड़ता है कि गला दुखने लगता है, गले में दर्द होने लगता है बहुत ज़्यादा वाला।
ठीक है ना। गले में दर्द होता है और प्यास लगी इस टाइम मुझे बहुत ज़्यादा, और मेरे पास पानी भी नहीं है। पहले मैं क्लास पूरी कर लेता हूँ, उसके बाद जाके पहले सबसे पहले पानी पीऊँगा, ठीक है। चलिए अब हम नियम देखते हैं ई और ई का नियम हमने ये देख लिया अब तक, ए के ए और आ के सारे नियम हमने देख लिए। अब हम देखते हैं छोटी ई और छोटी ई अर्थात तालु वाले नियम को हम देखते हैं। ई प्लस ई के नियम को हम देखते हैं तो क्या बनेगा, बड़ी ई बन जाएगा, ठीक है ना। तालु और तालु मिला तो बड़ा अपने दीर्घ रूप में आ गया, ये भी तालु और ये भी तालु से बोला जाता है तो अपने दीर्घ रूप में आ जाते हैं। दीर्घ रूप इसका क्या होगा, बड़ी ई इसका दीर्घ रूप हो जाता है। अब देखिए यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ से हम एग्जाम्पल को देखते हैं, इसके एग्जाम्पल को देखते हैं। एक मिनट के लिए दोस्तों, सॉरी, मैं ये देखने के लिए गया था कि आपको दिखाई दे रहा है ना अच्छे से, कि कहीं दिखाई ना दे रहा हो। तो अ, अ, आपका एग्जाम्पल होगा इति प्लस इव, क्या होगा, अति प्लस इव। अब देखिए अति प्लस एव, इव क्या होगा, अति प्लस इव होगा। अब देखिए यहां से, अब आप लोग बोलोगे कि सर यहां पे तो ए होगा पहले से, नहीं होगा। अब मैं इसका वर्ण विच्छेद कर देता हूं, यहां से मैं इसका वर्ण विच्छेद कर देता हूं। ए प्लस ई ते प्लस ई क्या होगा, ये हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ए प्लस ते प्लस ई। और तो लास्ट में क्या आया, लास्ट में आया अपना ई आया। वैसे भी यहाँ पे ई की मात्रा लगी हुई है तो ए आने का मतलब नहीं होता, एक बार में एक ही स्वर तो आ सकता है। अब दो स्वर तो अलग-अलग से नहीं आएंगे ना, कि एक बार यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आपका अति में आपका ई भी आ जाएगा और यहाँ पे आ भी आ जाएगा, या यहाँ पे अति में अति भी आ जाएगा और यहाँ पे ए की साउंड भी आ जाएगी। ऐसा नहीं होता, एक बार में एक ही तो स्वर आ सकता है ना। तो ये समझ में आया, वर्ण विच्छेद किया, ए तो खुद भी खुद स्वर है तो इसके साथ तो कोई मतलब नहीं हलंत का। अब तय, तय को जैसे ही हमने हलंत लिया, इसको अधूरा किया तो ई सामने निकल के आ गया। ई कौन सा है, छोटा है, कौन सा, छोटा ई लगा हुआ है। अति प्लस ई, यहां से क्या आया, ई प्लस, यहां से क्या बना, ई। तो क्या हुआ, तालु और तालु जब भी मिलते हैं दीर्घ में तो क्या बन जाते हैं, अपने दीर्घ रूप में चले जाते हैं। हर उसका अलग नियम होता है तो पहचानने में भी कोई दिक्कत नहीं होती। जिसे गुण संधि का अलग होगा, वृद्धि का अलग होगा, सबके अलग अलग नियम होते हैं। तो ई और ई मिला, बड़े ई में चला गया, तो क्या बना, हमने लिखा अत, क्योंकि अब तो हमें इस ई को भी हटा देना है और इसे भी हटा देना है, और इन दोनों के स्थान पर किसको लिखना है, इसको लिख देना है। जाहिर सी बात है। तो हमने यहाँ से ये हटाया और यहाँ से ये हटाया, इन दोनों के स्थान पर हमने क्या किया, बड़ी ई लिया, तो ये क्या हुआ, अति।
ठीक है। और अब हमने देखा आपका ई तो हट गया, बचा क्या हुआ है? अतीव। क्या? अतीव। जो नियम है, इस नियम में जो आपके स्वर संधि जो होती है उसमें जितने भी स्वर के नियम बनते हैं वो सब जब न बनने के बाद जो बनते हैं, यहाँ पे बड़ी ही बना तो प्लस से पहले वाले पर आएंगे, सारे नियम प्लस से पहले वाले पे लग जाएंगे। प्लस से पहले वाले पे तय पे चढ़ी है ना मात्रा, तो तय पे ही चढ़ गई यहाँ पे भी, ठीक है ना। अब देखिए आपका नंबर दो पे देख लेते हैं हम, कुछ और एग्जाम्पल देख लेते हैं, आपको समझ में आ जाएगा। अभी प्लस ईस्ट, अभी प्लस ईस्ट बन गया। अब यहां से क्या आया, यहां से बना ई और यहां से भी छोटी ई। जब भी दो तालु मिलेंगे वो किसी रूप में मिले तो अपने दीर्घ रूप में चले जाएंगे। तो क्या हुआ, अब इसे यहां से हटा देंगे और इसे यहां से हटा देंगे और इसे लगा देंगे इन दोनों के स्थान पर, तो क्या बन जाएगा, अभी ई की मात्रा हमने भय पे चढ़ा दी, बचा क्या, स और टे, अभीष्ट। क्या बन गया, अभीष्ट आपका आंसर बन जाता है। क्या बन जाता है, अभीष्ट आपका आंसर बन जाता है। एक और देख लेते हैं हम, आपका देखते हैं रवि प्लस इंद्र, क्या होगा, रवि प्लस इंद्र, रवि प्लस इंद्र। अब देखिए आप लोग, अरे यार ये तो सारा ही खराब हो जाएगा अब जहां ऐसे तो। रवि प्लस इंद्र आपको दिखाई दे रहा होगा, यहां से ई और यहां से भी ई, तो क्या हुआ, ई और ई तो हट जाएगा और अपने ताद्रिक रूप में आ जाएगा, तो यहां से बन जाएगा रवि प्लस इंद्र। ऐसे लिख लीजिए या ऐसे लिख लीजिए, एक ही बात है, हम लोग ऐसे लिखेंगे। क्या हुआ, क्या बन गया आपका, बन जाता है रविंद्र। अंक की बिंदी मैंने यहाँ पे लगा दी, अगर आप लोग चाहो तो इसको ऐसे भी लिख सकते हो, रवि प्लस इंद्र को रविंद्र, हो गया रविंद्र। ठीक है, इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए, अच्छे से आपको समझ में भी आना चाहिए। जैसे हम लिखते हैं मुनींद्र, क्या लिखते हैं हम, हम लिखते हैं मुनींद्र। यहाँ पे देख लेते हैं एक एग्जाम्पल और, मुनींद्र। अब देखिए मुनि, जो सबसे बाद वाला है उस पर कौन सा स्वर लगा हुआ है, पहले वाले को भूल जाइए, बाद वाले पे हमारा ना आ है ना ई ए है, हमारा ई लगा हुआ है, वो भी छोटे वाला, तो ई। बाद वाले के पहले पे क्या कौन सा स्वर है, ई, तो क्या बना, बड़ा ई बन जाएगा। तो इसे भी हटाएंगे और इसे भी हटा देंगे, इन दोनों के स्थान पर इसको रख देंगे, ठीक है ना। अब लिखेंगे मुनि, क्या होगा? मुनि, सॉरी ये गलत हो गया, यहाँ पे मैंने ऐसे ही लिख दिया क्योंकि मात्रा जो है वो बड़ी आ जाएगी। ठीक है, ये क्या हो जाएगा? मुनि, बड़ी हो गया हमारा मुनींद्र। क्या बना हमारा? बन जाता है मुनींद्र, बन गया ना मुनींद्र। तो <clears throat> I hope कि आपको तो अच्छे से समझ में आ ही रहा होगा, इसमें तो आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए ना भाई, इसमें तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अब हम नेक्स्ट पे आ जाते हैं। हमारा जो नियम था ये आपका ई और ई से संबंधित नियम है, ठीक है ना। ऐसे तो कुछ दिखाई नहीं देगा ना, तो हम वापस से यही कलर ले लेते हैं अपना, ठीक है, ये दिखाई दे रहा है। चलिए अगला नियम देखते हैं ई और ई का। क्या देखते हैं? ई प्लस ई का नियम हम लोग देखते हैं। तो क्या बन जाएगा? अपना दीर्घ रूप में आ जाएगा। कोई सा भी तालु आपस में मिलते हैं, एक ही मूल स्थान से उच्चारित होने वाले वर्ण जब आपस में मिलते हैं तो क्या हो जाता है? वे अपने दीर्घ रूप में चले जाते हैं। और वही मैंने किया है, छोटा, ये छोटा ई और बड़े ई तालु से बोलते हैं, दोनों को मिलाया तो अपना बड़ा ई बन जाता है। ठीक है, तो अब आपका एग्जाम्पल होगा कपि प्लस ईश। क्या होगा? एग्जाम्पल नंबर एक देखते हैं, कपि प्लस ईश। देखिए कपि, कपि का क्या होगा? अब हमें कपि को देखना है, कपि में लास्ट में क्या आया है? पै के साथ हमने ई को स्वर को देखा, ई छोटे वाला प्लस दूसरे वाले शब्द के बाद हमने पहले वाले को देखा तो इसमें बड़ा ई आया हुआ है। तो दो स्वरों के मेल से जब एक ही मूल स्थान से उच्चारित होता है तो क्या होता है? अपने दीर्घ रूप में चले जाते हैं, बड़ा ई हो जाएगा। इन दोनों को हटाएंगे और इनके स्थान पर इसको रख देंगे तो क्या हो जाएगा? कपींद्र, कपीश, सॉरी कपींद्र नहीं कपीश होगा, क्योंकि पहले से यहाँ पे श है तो कपीश होगा। क्या होगा? कपीश हो जाएगा। दूसरा एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं, दूसरा एग्जाम्पल होगा आपका गिरीश। गिरी माने पहाड़ होता है और ईश माने ईश्वर होता है। तो मैंने कहा था कि दोनों तरफ का अर्थ होना चाहिए। यहाँ पे गिरी माने पहाड़ है और ईश माने ईश्वर है, तो गिरीश का अर्थ होगा पहाड़ों का देवता, पहाड़ों का ईश्वर, ठीक है ना। क्या होगा? पहाड़ों का ईश्वर। देखिए गिरी, ई यहाँ पे छोटा है और यहाँ पे बड़ा ई है, तो क्या हो जाएगा? अपने दीर्घ रूप में चला जाएगा। इन दोनों के स्थान पर हम इसको रखेंगे तो गी तो ऐसा ही, रे भी ऐसा ही। अब मात्रा का चयन यहाँ से करना है, कौन सी मात्रा लगेगी? बड़ी ई की, तो ये लग गई, ये ई हट जाएगा, बचा श, तो क्या हुआ? गिरीश। क्या हुआ? पर्वतों का ईश अर्थात पर्वतों का राजा, पर्वतों का देवता, पर्वतों का राजा भी कह सकते हैं ईश, ठीक है ना। तो पर्वतों का राजा कौन है? हिमालय है। कौन सा? हिमालय है। तो ठीक है, तो ये समझ में आया होगा, गिरीश हो गया। एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। एग्जाम्पल होगा आपका, एग्जाम्पल है आपका अधि प्लस ईश्वर क्या होगा? अधि प्लस ईश्वर, अधि प्लस ईश्वर। देखिए यहां से छोटा ई, यहां से बड़ा ई, दोनों मिले तो क्या बना? अपना दीर्घ रूप बड़े ई में आ गए। दोनों को उस तरफ वालों को हटाएंगे, अधिक सॉरी अधि के साथ जो ई लगा हुआ है उसका उस ई को हम हटाएंगे और बड़े ई से हम देखते हैं इसे कौन सी मात्रा लगेगी। तो सॉरी यहाँ पे लगा आपका ए, हमने लिखा ध, ये दोनों हट जाएंगे और ये भी हट जाएगा, इनके स्थान पर ये मात्रा आ जाएगी, तो क्या हुआ? अधि, और ये वाला ई भी हटेगा तो क्या बचेगा? शर्व, शवर। तो अधीश्वर क्या बना? अधीश्वर क्या बना? बन गया आपका अधीश्वर। तो हमारा ई और ई भी आज कंप्लीट हो गया है। अभी हमारे ई के दो नियम और बचे हुए हैं। एक तो आपका बड़ी ई, देखिए ये नियम बचा हुआ है, इसके दो तीन एग्जाम्पल मुझे इसके बताने हैं, और एक और बचा हुआ है आपका ई और ई, कौन सा? बड़ी ई और छोटी ई का मेल, क्या इसका भी बड़ा ई बन जाएगा, इसका भी बड़ा ई बन जाएगा। ये दो एग्जाम्पल, तीन और तीन छह एग्जाम्पल मैं इसमें दोनों बताऊंगा। तो आज के लिए हम इतने रखेंगे। अगर आपको लगता है कि हमारा पढ़ाई आपको अच्छा लगा है, समझ में आया है, कोई दिक्कत नहीं है, आपको बहुत अच्छे से समझ में आया है, तो लाइक करना ना भूले। आपके लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है। आपके से आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि आपके परिवार से लोग जुड़ सके, आपका परिवार दूर दूर तक फैल सके, जान सके कि SWADHYAYSHRI वाले हैं सब, ठीक है। तो आप लोग अच्छे से देख सके, आप लोगों को समझ में आया तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। यहाँ से आपके किसी तरह का कोई चार्ज नहीं लिया जाता, बस आपको दिल से पढ़ाया जाता है और दिल से ही आपसे उम्मीद की जाती है कि आप लोग हमें सपोर्ट करोगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना आपका कर्तव्य है और जो हमारा कर्तव्य हमने पूरा किया, अब आपका नंबर है। आपसे हम उम्मीद कर सकते हैं कि आप लोग अपना कर्तव्य निभाएंगे और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करेंगे। तो आज के लिए हम इतना ही रखेंगे। धन्यवाद दोस्तों। जल्दी ही आपके लिए वैकेंसी आ जाएंगी UP POLICE CONSTABLE और UPLEKHPAL, फिर जल्दी से आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो आज के लिए इतने रखेंगे। धन्यवाद दोस्तों।